Hello friends, welcome to our channel multi rose life. दोस्तों, अक्सर देखा गया है कि सुबह उठते ही हम अपने दिन की शुरुआत गलतियों से करते हैं। उसका सबसे बड़ा कारण है कि बहुत से लोग ये जानते ही नहीं कि क्या गलत है और क्या सही। इसलिए आज हम आपको सुबह उठने के बाद क्या नहीं करना चाहिए, ये पांच मुख्य बातें बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियाँ सही समय पर आप तक पहुँचती रहें। साथियों, सबसे पहली गलती है चाय पीना। कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो सुबह उठने के बाद तुरंत चाय पीना पसंद करते हैं, लेकिन कभी भी खाली पेट चाय नहीं पीना चाहिए क्योंकि इससे शरीर को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। इसलिए हमेशा सुबह उठने के बाद पहले एक गिलास पानी और उसके बाद ही किसी भी चीज़ का सेवन करें। हो सके तो सुबह उठते ही चाय ना पिएं, परंतु चाय हमारी आदतों में शुमार हो चुकी है। अगर चाय पीना ही है तो सबसे पहले उठते ही आप गुनगुना पानी पिएं, फिर कुछ समय बाद बिस्कुट के साथ थोड़ी सी चाय पिएं। दोस्तों, आइए अब बात करते हैं दूसरी गलती की। बहुत से लोगों की आदत होती है कि नींद खुलते ही झट से बिस्तर से उठ जाते हैं, पर ऐसा करना आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। दरअसल जब आप सोकर उठते हैं उस समय आपके शरीर में ब्लड फ्लो बहुत धीरे हो रहा होता है और जब अचानक आप अपने शरीर पर जोर देते हैं तो उसका असर आपके दिमाग और आपकी पीठ पर पड़ता है और ऐसा करने से कभी-कभार आपको रीढ़ की हड्डी में प्रॉब्लम जैसी समस्या शुरू हो सकती है। इसलिए हमेशा सुबह उठकर सबसे पहले बिस्तर पर आराम से बैठें और उसके बाद आराम से उठें। दोस्तों, तीसरी गलती है, अक्सर कई लोगों की आदत होती है कि वो सुबह उठते हैं कि अपना मोबाइल ढूंढना शुरू कर देते हैं। मोबाइल से ब्लू लाइट निकलती है और जो सुबह सुबह आपकी आंखों के लिए सही नहीं होती, क्योंकि सुबह आपकी आंखें बहुत नाजुक स्थिति में होती हैं और मोबाइल की रोशनी का आपकी आंखों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए सुबह उठकर आपको पहले फ्रेश हो जाना चाहिए, उसके बाद ही आपको अपना मोबाइल देखना चाहिए। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं चौथी गलती की। लगभग सभी लोगों की आदत होती है कि वो लेट से उठते हैं और तुरंत उन्हें ऑफिस जाना होता है, इसलिए वो उठते ही तुरंत ब्रश कर लेते हैं और मुंह धोना शुरू करते हैं। पर ऐसा करना आपके लिए नुकसानदायक होता है, क्योंकि सुबह सुबह जो लार आपके मुंह में होती है वह आपके पेट में जानी चाहिए ताकि आपके पेट में जमा अम्ल न्यूट्रल हो सके। यदि आप सुबह उठते ही ब्रश कर लेते हैं तो आप अपनी सारी लार बाहर थूक देते हैं, जो आपके लिए अमृत है। इसलिए सुबह उठकर सबसे पहले आप बासी मुंह पानी पिएं और पानी मुंह की लार को अपने पेट तक पहुंचने दें, उसके बाद ब्रश करें। साथियों, पांचवी गलती है, बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो ऑफिस जल्दीबाजी में जाने के लिए सुबह उठते ही नहाने चले जाते हैं, पर यह आपके लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि सुबह सुबह आपके शरीर का तापमान ज़्यादा होता है और जब आप तुरंत अपने शरीर पर ठंडा पानी उड़ेलते हैं तो अचानक से आपके शरीर का तापमान कम हो जाता है, जो आपको जुकाम जैसी समस्या दे सकता है और आपकी तबीयत भी खराब हो सकती है। दोस्तों, आज हमने आपको बताया कि सुबह उठते ही आपको क्या नहीं करना चाहिए। उम्मीद है ये जानकारियाँ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगी। ऐसी ही और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आज ही हमारे चैनल multi rose life को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।